सच है विपत्ति जब आती है, कायर को ही दहलाती है। सुरमा नहीं विचलित होते, क्षण एक नहीं धीरज खोते, विघ्नों को गले लगाते हैं, कांटों में राह बनाते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं प्रगति पांडे स्वागत करती हूं आपका malviya academy के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर। और दोस्तों 2023 की नोटिफिकेशन आ गई है आप लोगों के पास CUET की, और मैं आप लोगों को आज बीएससी मैथ्स का मतलब डोमेन मैथमेटिक्स का मैं आप लोगों को आज syllabus बताने वाली हूँ। यूं तो हम लोग बात करते थे कि हम लोगों को इलेवन ट्वेल्थ दोनों पढ़ना होता है जब CUET नहीं होता था, लेकिन अब जब पिछले साल से CUET आ गया है आप लोगों के पास, तो हम लोगों को सिर्फ और सिर्फ ये बोल दिया गया है कि ट्वेल्थ ही आएगा। लेकिन भैया क्या मुझे मेरे दोनों पांव काट दिए जाएं तो मैं क्या चल पाऊंगी? नहीं ना। तो इलेवेंथ जो है आप लोगों का एक बहुत ही महत्वपूर्ण टूल है, एक बहुत ही महत्वपूर्ण अंग है आप लोगों के syllabus का। तो आज हम लोग ये सब डिस्कस करने वाले हैं कि किस तरीके से हम लोग डोमेन मैथमेटिक्स को पढ़ेंगे CUET 2023 के लिए। ठीक बच्चों, syllabus हमारा बारहवीं का है, लेकिन हम लोगों को ग्यारहवीं बारहवीं दोनों पढ़ना है। बार ग्यारहवीं की जितनी जरूरत होगी वो सब पढ़ना है। ठीक, चलिए, लेकिन हम लोग जो है वो एकदम बेसिक बेसिक तरीके से शुरू करेंगे ताकि डोमेन मैथमेटिक्स जो है वो सबको समझ में आ जाए। पिछले साल जब बच्चों ने CUET का डोमेन मैथमेटिक्स देकर आए पेपर, तो बच्चों को ये लगा, बच्चे मुझसे मतलब ये बोले कि मैम गलती से अप्लाइड मैथमेटिक्स क्लिक कर दिए थे और क्वेश्चन समझ ही नहीं आ रहा था। तो बच्चों आप लोगों को दो तीन चीजें पेपर देने से पहले, syllabus समझने से पहले जो है आप लोगों को समझनी है। आप लोगों के एग्जाम पे पॉपअप करेगा कि आप लोगों को अप्लाइड मैथमेटिक्स देना है कि डोमेन, आप लोगों को डोमेन मैथमेटिक्स देना है। डोमेन मतलब ये रेगुलर जो आप लोगों की प्योर मैथमेटिक्स होती है, तो आप लोग उस पर प्योर मैथमेटिक्स क्लिक करेंगे, क्योंकि अप्लाइड मैथमेटिक्स भी दे सकते हैं आप लोग, लेकिन आप लोग प्योर मैथमेटिक्स पर इसलिए क्लिक करेंगे क्योंकि आप लोगों का जो प्योर मैथमेटिक्स है वही ट्वेल्थ का syllabus है। जो अप्लाइड मैथमेटिक्स है ना उसमें बहुत ही ज्यादा अलग syllabus है। आप लोगों का ग्रेजुएशन का भी चीजें पूछी गई हैं उसमें, सांख्यिकी की, स्टैटिस्टिक्स की, और साथ साथ में आप लोगों की जो जनरल मैथमेटिक्स है वो पूछी गई है, मतलब एसपी, सीपी, और फिर कार्य, एक आदमी को कार्य करने में कितना दिन लगता है, इस तरीके की चीजें जो हैं आप लोगों से उसमें पूछी गई हैं। तो आप लोगों को आप लोगों को प्योर मैथमेटिक्स वाली चीज को क्लियर करना है। और आज मैं जो आप लोगों को syllabus बताऊंगी डोमेन मैथमेटिक्स में, वो भी मैं आप लोगों को प्योर मैथमेटिक्स का ही syllabus बताऊंगी। अब हम लोग चलिए दूसरी बात समझते हैं। दूसरी बात जो है आप लोगों का प्योर मैथमेटिक्स जो है आप लोगों की, वो आप लोगों के कितने भागों में बटी हुई है। तो जो आप लोगों का गणित है, आप लोगों का मैथमेटिक्स जो है आप लोगों का, वो आप लोगों का चार भागों में बच्चों बटा हुआ है। अब वो चार भाग कौन कौन से हैं आप लोगों के? सबसे पहला है आप लोगों का बच्चों एल्जेब्रा, ठीक है, एल्जेब्रा, और फिर है आप लोगों का कैलकुलस, और फिर है आप लोगों का ट्रिग्नोमेट्री, और लास्ट में है आप लोगों का बच्चों वेक्टर थ्री डी। ठीक, अब हम लोग इसके बारे में अलग कर अलग अलग करके बातें करेंगे। ठीक, होती तो वैसे गणित आप लोगों की पूरी एक ही है, ठीक है, मैथमेटिक्स होती तो आप लोगों की पूरी एक ही है, लेकिन बच्चों हम लोग इसको अलग अलग भागों में इसीलिए पढ़ते हैं ताकि हम लोग चीजों को जो है वो आसान कर सकें। ठीक है, चीजों को हम लोग क्या कर सके बच्चों, आसान कर सके, और आसानी करने के लिए ही हम लोग ये सब चीजें पढ़ते हैं। जैसे अंग्रेजी को हम लोग अलग पढ़ते हैं, हिंदी को अलग पढ़ते हैं, केमिस्ट्री को अलग पढ़ते हैं, वैसे ही मैथ्स में भी हम लोग इनको अलग अलग करके पढ़ते हैं। हालांकि ये सारे के सारे आपस में क्या है बच्चों, इंटरलिंक्ड टॉपिक है। तो सबसे पहले हम लोग बारहवीं के टॉपिक्स को समझेंगे और फिर हम लोग देखेंगे कि हम लोगों के ग्यारहवीं के टॉपिक में क्या क्या, मतलब ग्यारहवीं का कौन कौन सा टॉपिक जो है हम लोगों का इस्तेमाल होगा अपने बारहवीं के टॉपिक में। मतलब syllabus को हम लोग पूरा का पूरा निचोड़ने वाले हैं आज बच्चों। चलो तो सबसे पहले ये देख लो कि आप लोगों का पैटर्न क्या रहता है पेपर में। आप सबको पता है आप लोगों को कि आप लोगों का कितने सवाल आते हैं, आप लोगों के 50 सवाल आते हैं, लेकिन आप लोगों को 50 सवाल नहीं करने हैं, आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ 40 सवाल करने हैं। मार्किंग स्कीम भी पता है आप लोगों को, सही जवाब के लिए आप लोगों को प्लस पॉइंट मिलेंगे 5, और गलत करेंगे आप लोग तो एक प्रश्न घटा दिया जाएगा, और कोई भी क्वेश्चन को अगर आप अटेम्प्ट नहीं करेंगे तो उसमें आप लोगों को 0 मार्क्स दिया जाएगा। ठीक, ये आप लोगों का पेपर का पैटर्न होता है आप लोगों का। ठीक, तो अगर आप लोगों ने अपनी एनसीईआरटी को देखा होगा तो वहां पर सबसे पहला जो आप लोगों का टॉपिक है वो है आप लोगों का रिलेशन एंड फंक्शंस। मतलब आप लोगों का क्या है बच्चों, संबंध और फलन। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे रिलेशंस को। अब देखिए हम लोग पढ़ रहे हैं रिलेशंस को, लेकिन बच्चों सबसे ज्यादा जरूरी होगा वहां पर आप लोगों का कि आप लोग यहां पर इलेवेंथ का टॉपिक पढ़ें। देखिए साथ साथ में मैंने लिख दिया है समुच्चय का सिद्धांत, सेट थ्योरी को आप लोगों को बच्चों पढ़ना है, मैंने बोल दिया आप लोगों को, लेकिन ये आप लोगों का इलेवेंथ का टॉपिक है। और मैं बता दूं रिलेशन का जो बेसिक है ना आप लोगों का, वो भी ग्यारहवीं कक्षा का ही आप लोगों का वो है टॉपिक है आप लोगों का, लेकिन आप लोगों को इसको ट्वेल्थ में भी पढ़ना होता है, क्योंकि रिलेशन आधा से ज्यादा जो है आप लोगों का ट्वेल्थ में है। तो जब आप लोग उसको बेसिक चीज नहीं पढ़ेंगे तो आप लोगों को एडवांस चीज तो समझ नहीं आएगी। इसीलिए आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को जो है वो सेट थ्योरी को अच्छे से पढ़ना है रिलेशंस पढ़ने से पहले, और साथ साथ में रिलेशंस के भी इलेवेंथ के टॉपिक्स को पढ़ना है। देखिए बच्चों, जहां पे आप लोगों को पूरा पढ़ना होगा कोई भी चैप्टर, वहां पे आप लोगों को मैं पूरा पढ़ाऊंगी, और जहां पे आप लोगों को थोड़ा थोड़ा पढ़ना होगा वहां पे मैं आप लोगों को थोड़ा थोड़ा पढ़ाती जाऊंगी। बाकी आप लोगों की क्लासेस तो शुरू हो ही गई हैं, ऑनलाइन क्लासेस भी शुरू हो गई हैं आप लोगों की, ऑफलाइन क्लासेस भी शुरू हो गई हैं, वहां पर हम लोग पढ़ भी रहे हैं, तो आप लोग को दिख भी रहा होगा कि किस तरीके से हम लोग अपना syllabus जो है वो कवर कर रहे हैं। अगर आप लोगों ने अभी तक क्लासेस नहीं ली है तो अभी नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों के HELPLINE नंबर है, उसमें जाके आप लोग ले सकते हैं हमारी क्लासेस। बाकी जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो तो जान ही रहे हैं किस तरीके से हम लोगों का syllabus होगा। ठीक, तो चलिए देखिए, तो हमारा सबसे पहला क्या हो गया, हमारा जो है वो सेट थ्योरी जो है हम लोगों का पहला टॉपिक है, जो कि हम लोगों को इलेवेंथ के टॉपिक से पढ़ना है। और फिर हम लोगों को ये जो आ जाता है आप लोगों का रिलेशंस का टॉपिक, आप लोगों के जो संबंध का विषय है उनके आप लोगों के टॉपिक्स आ जाते हैं। ठीक, तो सबसे पहले आप लोगों को सेट का थ्योरी तो पढ़ लिया, लेकिन सेट में क्या-क्या ऑपरेशन हो सकते हैं आप लोगों के, क्या-क्या चीजें हो सकती हैं आप लोगों की, वो वो चीजों को भी हम लोगों को समझना है। तो सबसे उसके बाद आप लोगों को क्या पढ़ना है, समुच्चयों का कार्तीय गुण-, गुणनफल, मतलब Cartesian production of product of set, क्योंकि रिलेशन जो होता है आप लोगों का यही चीज होता ही है, कार्टेशियन प्रोडक्ट ऑफ सेट ही होता है। फिर उसमें हम लोगों को क्या क्या देखना है कि रिलेशन में आप लोगों का कौन से सेट को हम लोग डोमेन कहेंगे। देखिए हर समय मेरे साथ set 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 word use हो रहा है, तो जब सेट वर्ड का मतलब नहीं पता होगा तो कैसे चीजों को कवर करेंगे हम लोग, इसीलिए हम लोगों को यहाँ पर सेट को देखना पूरा का पूरा जरूरी होता है। ठीक, वैसे ही हम लोग रिलेशंस में क्या-क्या चीजें होती हैं आप लोगों की, डोमेन, रेंज, को डोमेन, मतलब प्रांत, सह प्रांत और परिसर के बारे में देखेंगे। और फिर हम लोग देखेंगे कि किसी भी सेट में आप लोगों के रिलेशंस जो होते हैं वो कितने प्रकार के हो सकते हैं। ये आप लोगों का इंपॉर्टेंट है और यही से आप लोगों के जो है क्वेश्चंस बनते हैं, यही से आप लोगों के सवाल जो हैं वो बनते हैं आप लोगों के टाइप्स ऑफ रिलेशंस में। ठीक है, कि कौन-कौन से तरीके के आप लोगों के रिलेशन होते हैं। तो देख लीजिए इतने रिलेशंस के बारे में जो है हम लोगों को पढ़ना है। ठीक है, identity relation, inverse relation, reflexive relation, symmetric relation, transitive relation, equivalence relation, और इन्हीं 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 चीजों से ये लास्ट की जो चार है ना, स्वतुल्य संबंध, सममित संबंध, संक्रामक संबंध, तुल्यता संबंध, इन चारों से ही आप लोगों के प्रश्न जो हैं वो आते हैं। ठीक है, यही से आप लोगों के जो सवाल हैं, क्वेश्चंस जो हैं आप लोगों के बच्चों, यही से ही आते हैं आप लोगों के रिलेशंस में। तो यही पर ही हम लोगों को ज्यादा दिमाग लगाना है अपना, वहां तक हम लोगों को इंट्रोडक्टी इंट्रोडक्शन की तरह लेकर चलना है चीजों को। ठीक, तो ये आप लोगों का पहला जो आप लोगों का रिलेशंस है उससे आप लोगों के प्रश्न आते हैं, इक्का दुक्का प्रश्न आते हैं आप लोगों के। ठीक, तो हम लोगों को इसको देखना है और बहुत ही ज्यादा ही ये आसान टॉपिक है आप लोगों का, आसान विषयों में से एक है आप लोगों का। अभी हम लोग जब क्वेश्चंस के वो देखेंगे कि क्वेश्चंस जो हैं आप लोगों के कौन से टॉपिक से कितने आए, तब यहाँ पर मैं आप लोगों को इसके बारे में यहाँ पर समझाऊंगी जब हम लोग यहाँ पर देखेंगे चीजों को। तो ठीक, तो ये आप लोगों का रिलेशन रहा। दूसरा जो आप लोगों का टॉपिक होता है वो होता है बच्चों फंक्शन होता है, फलन होता है। ठीक है, फलन होता है। अब ये भी जो है आप लोगों का कुछ विषय जो कुछ टॉपिक है वो इलेवेंथ में भी है और ट्वेल्थ में भी है आप लोगों का, इलेवेंथ में भी है आप लोगों का और ट्वेल्थ में भी है। तो फंक्शन एक ऐसा विषय है, सॉरी एक ऐसा आप लोगों का टॉपिक है जो आप लोगों को पूरा का पूरा पढ़ना है, ग्यारहवीं कक्षा का भी और बारहवीं कक्षा का भी। क्यों? क्योंकि आप लोगों को बिना पढ़े जो है आप लोगों को फंक्शंस नहीं समझ में आने वाला है इलेवेंथ का, ट्वेल्थ का, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ जो है सारे के सारे फंक्शंस में हम लोग सारे के सारे हम लोग फलन पढ़ते हैं, फलन के प्रकार पढ़ते हैं। सबसे पहला ही जो होता है हम लोगों का, सबसे पहला टॉपिक ही होता है हम लोगों का फंक्शन में, जो कि इलेवेंथ क्लास का टॉपिक है आप लोगों का, कि टाइप्स ऑफ फंक्शन पढ़ना आप लोगों को, ठीक है। क्या पढ़ना? टाइप्स ऑफ फंक्शन पढ़ना आप लोगों को, ठीक। ये तो यही आप लोगों का मेन है, एकदम मेन आप लोगों का, इसी में ही आप लोगों का, आप लोगों को लगभग सारे फंक्शंस के बारे में पढ़ाया जाता है। और ये तो आप लोगों का इलेवेंथ में है। अब आप लोगों को मैं बताऊं, जब हम लोग आगे चलते हैं और ट्वेल्थ के विषयों की बात करते हैं कैलकुलस में, तब हम लोगों को वहां पे कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी, अवकलन, इन सब की जब हम लोग बात करते हैं तो वहां पर आप लोगों का किसके कंटिन्यूटी की बात करेंगे? फंक्शंस की कंटिन्यूटी की बात करेंगे। किसकी डिफरेंशिएबिलिटी की बात करेंगे? फंक्शन की डिफरेंशिएबिलिटी की बात करेंगे। तो वहां पर ये आप लोगों का टॉपिक जो है वो इंपॉर्टेंट, महत्वपूर्ण हो जाता है। जब आप लोगों को फलनों के बारे में ही नहीं पता होगा तो उसके बारे में आप लोग किस तरीके से पता लगाएंगे कि फंक्शंस आप लोगों का कंटिन्यूअस है कि नहीं है, डिफरेंशिएबल है कि नहीं है। तो इसीलिए यहाँ पर आपको पूरा का पूरा जो फंक्शंस है उसमें आप लोगों को इलेवेंथ का सारा का सारा टॉपिक आप लोगों को पढ़ना जो है वो जरूरी हो जाता है। और फिर सबके ग्राफ के बारे में पढ़ेंगे आप लोग, ठीक। और वही जैसे हम लोग ने रिलेशन की डोमेन और रेंज के बारे में पढ़ा था, वैसे ही यहाँ पर पढ़ेंगे। तो इतना जो है आप लोगों का इलेवेंथ का विषय हो जाता है। यहां से आप लोगों का कहाँ क्या शुरू होता है, ट्वेल्थ का विषय शुरू होता है। और सारा का सारा इलेवेंथ के इस्तेमाल से ही आप लोग ट्वेल्थ का विषय पढ़ते हैं, ठीक। टाइप्स ऑफ फंक्शन में दो प्रकार के फंक्शंस को आप लोगों को पढ़ना होता है, ठीक। तो उसमें आप लोग क्या क्या देखते हैं, सबसे पहला देखते हैं आप लोगों का एककी फलन और आप लोगों का ये मेनी वन, बहु एक फलन, बहु एक फलन, इसके बारे में हम लोग देखते हैं, ठीक है। किसके बारे में देखते हैं? इन दोनों के बारे में हम लोग देखते हैं। उसी तरीके से आप लोगों को ऑन टू फंक्शन क्या होता है, आच्छादक फलन क्या होता है, इसके बारे में देखते हैं, ठीक। और साथ साथ में देखिए क्या क्या आप लोगों को पढ़ना है और कौन कौन से फंक्शंस पढ़ने हैं आप लोगों को। कंपोजिशन, रचना फलन, इनवर्स फंक्शन, प्रतिलोम फलन, इवन फंक्शन, सम फलन, विषम फलन, पीरियोडिक फंक्शन और बाइनरी ऑपरेशन, ठीक है। द्विआधारी संक्रियाएं, इन सबसे आप लोगों के सवाल आते हैं। मैं आप लोगों को बताती चलूं साथ साथ में कि पर्टिकुलर अगर हम लोग फंक्शंस को देखें तो उससे आप लोगों के एक या मुश्किल से दो सवाल बनते हैं आप लोगों के। लेकिन बच्चों फिर भी फिर भी जो है आप लोगों का one of the most important topic है आप लोगों का फंक्शन, ठीक है। क्यों इंपॉर्टेंट टॉपिक है? क्योंकि ये कैलकुलस वाले का जो पोर्शन है, कैलकुलस पोर्शन का जो है आप लोगों का बेसिक है, बेसिक है आप लोगों के कैलकुलस पोर्शन का। इसके बिना आप लोगों को फंक्शन के बिना, फलन के बिना कोई भी कैलकुलस का पोर्शन नहीं समझ में आएगा, ठीक है। आप लोगों का जो होता है ना कि जड़, जड़ मजबूत करनी जरूरी होती है। और बताऊं बच्चों, पहले कैलकुलस का पोर्शन इतना नहीं था आप लोगों का, लेकिन जिस दिन से आप लोगों का ग्यारहवीं कक्षा के टॉपिक्स को हटा दिया गया है, उस दिन से आप लोगों का कैलकुलस का पोर्शन जो है वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बन गया है आप लोगों का, ठीक। इसीलिए जो है आप लोगों का सबसे ज्यादा ये इंपॉर्टेंट है फंक्शंस चैप्टर आप लोगों का, ठीक। चलो अब आगे चलिए अगर हम लोग, तो हम लोग देखेंगे क्या, अब हमारे पास जो दूसरा टॉपिक आप लोगों का आता है इसी तरीके से, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन, प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन, ठीक है, ये आप लोगों का आता है दूसरा, तीसरा टॉपिक। अब ये आप लोगों का ट्रिग्नोमेट्री के पोर्शन का टॉपिक है, ठीक है। कौन से पोर्शन का टॉपिक है आप लोगों के, ट्राइगोनोमेट्री। तो ट्राइगोनोमेट्री तो आप लोगों का इलेवेंथ का टॉपिक है। देखिए फिर आप लोगों का इस्तेमाल होने लगेगा क्या बच्चों, इलेवेंथ का। यहाँ पर फिर से टॉपिक देख रहे हैं किस तरीके से इलेवेंथ कनेक्टेड है, कितना मूर्ख बनाया गया है आपको, बोला गया है कि आप लोगों का syllabus कम कर दिया गया है, लेकिन बच्चों कोई syllabus कम नहीं किया गया है, syllabus उतना ही है आप लोगों का, बस आप लोगों को उसकी चीजें थोड़ी सी क्या, बस चीजें थोड़ी सी कम कर दी गई आप लोगों की। पढ़ना तो आपको वो पूरा का पूरा ही पड़ेगा तभी आपको समझ में आएगा, बस उनकी प्रैक्टिस आप लोगों को नहीं करनी पड़ेगी। क्वेश्चंस की प्रैक्टिस यहां से करेंगे आप लोग ट्वेल्थ की टॉपिक से, लेकिन इनको समझने के लिए इलेवेंथ के टॉपिक का पूरा पूरा इस्तेमाल आप लोगों को करना पड़ेगा, चैप्टर पढ़ना ही पड़ेगा आप लोगों को। तो सबसे पहले ही मैंने आप लोगों को लिख दिया है जो कि syllabus में नहीं है, फिर भी मैंने आप लोगों के लिए लिख दिया कि त्रिकोणमितीय अनुपात और सूत्र के बारे में बुनियादी जानकारी, बेसिक इंफॉर्मेशन आप लोगों को उसके फॉर्मूलाज की, आप लोगों के उनके डोमेन की, उसके रेंज की होनी ही पड़ेगी, तभी हम लोगों को इनवर्स वाला भी समझ में आएगा, ठीक। उसके बाद देखिए इनवर्स निकालने के लिए आप लोगों को उसके डोमेन और रेंज के बारे में भी समझना पड़ेगा। इससे कई बार डायरेक्ट सवाल आ जाते हैं। कुल मिला के इससे आप लोगों के दो, दो सवाल बन जाते हैं आप लोगों के प्रति पेपर में, लगभग लगभग दो सवाल आप लोगों के। मैं ये किस तरीके से पूछ रही हूँ आप बता रही हूँ आप लोगों को, जो आप लोगों का लास्ट ईयर पेपर हुआ है ना उसकी एनालिसिस करके मैं आप लोगों को बता रही हूँ कि इस तरीके के सवाल आप लोगों के बन जाते हैं इसके इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के, जो आप लोगों के जहां से, जैसे ये आप लोगों के इसमें जो है आप लोगों के सवाल जो आएंगे ज्यादातर फंक्शंस में वन वन ऑन टू इन वाले टॉपिक से आएंगे, इलेवेंथ के टॉपिक से नहीं आएगा, लेकिन इसका इस्तेमाल जो है आप लोगों का आएगा, ठीक। सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है आप लोगों की इसमें फंक्शंस में ग्राफ, क्योंकि इसका इस्तेमाल जो है आगे पड़ेगा कैलकुलस में, बहुत इस्तेमाल पड़ता है, बहुत बेहतरीन तरीके से इस्तेमाल पड़ता है, तो इसको जो है आप लोगों को एकदम अच्छे तरीके से पढ़ना है, ठीक है।
चलो आगे चलते हैं हम लोग। तो हम लोग ने सबसे पहले इलेवेंथ का हम लोग को जो टॉपिक पढ़ना था वो हम लोगों ने पढ़ लिया, basic information about trigonometry function. उसके बाद हम लोगों का आता है ये टॉपिक, ठीक। देखिए उसके बाद हम लोगों का आएगा उसके डोमेन और रेंज, आप हम लोगों का प्रांत और परिसर के बारे में हम लोग उसके जानेंगे, क्योंकि आप लोगों का जो इनवर्स होता है वो हर समय नहीं एग्जिस्ट करता है, ठीक, वो कभी-कभी ही एग्जिस्ट करता है। जब पढ़ाऊंगी तो समझ में आएंगी चीजें, ठीक। उसके बाद इनके ग्राफ के बारे में, कोई भी अगर हम लोग फलन के बारे में पढ़ रहे हैं बच्चों, तो उसके ग्राफ के बारे में जानना बहुत जरूरी है, आरेखों के बारे में जानना आप लोगों को बहुत ज्यादा ही जरूरी है, ठीक। फिर उनकी कुछ विशेषताओं के बारे में पढ़ेंगे और यहीं से आप लोगों के सवाल पूछे जाते हैं, सवाल यहीं से पूछे जाते हैं आप लोगों के, मतलब यहां से आप लोगों के इस वाले पोर्शन से क्वेश्चन पूछना शुरू करता है आप लोगों का, ठीक है। इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री के प्रतिलोम फंक्शन के आप लोगों के कुछ फॉर्मूला से पूछेगा क्वेश्चन, या आप लोगों को एक जैसे ट्रिग्नोमेट्री रेशियो को हम लोग कॉस से टेन में चेंज करते थे टेंथ ट्वेल्थ क्लास में आप लोगों को याद होगा, उसी तरीके से हम लोग इनवर्स में भी चेंज करते हैं। साइन इनवर्स को कोसेक इनवर्स एक्स में या कोसेक को आप लोगों को टेन में चेंज करना है तो हम लोग इसी तरीके से ही चेंज करते हैं। और फिर हम लोग ना ये जो है टॉपिक आप लोगों का इलेवेंथ और ट्वेल्थ को आप लोगों को जोड़ेगा कि आप लोगों का हम लोग इसके फॉर्मूला में मतलब ट्रिग्नोमेट्री में और इनवर्स में क्या रिलेशन है, इसकी मदद से हम लोग आसानी से इनवर्स को पढ़ेंगे, ठीक। सवाल आप लोगों के यहां से आते हैं, प्रॉपर्टीज से और फॉर्मूला से आपके सबसे ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं इनवर्स ट्रिग्नोमेट्री फंक्शंस के, ठीक। चलो अब हम लोग चलते हैं आव्यूह मतलब मैट्रिसेस। ये आप लोगों का अलजेब्रा का दूसरा टॉपिक, पहला टॉपिक आप लोगों का संबंध होता है, रिलेशंस होता है। ये मैट्रिसेस जो है आप लोगों का सबसे पहला टॉपिक इसका, किसका, आ, दूसरा टॉपिक आप लोगों का अलजेब्रा पोर्शन का, ठीक है, बीजगणित पोर्शन का आप लोगों का दूसरा टॉपिक होता है। अलजेब्रा आप लोगों का मैं बता दूं सबसे ज्यादा इजी टॉपिक्स में से आता है, ठीक है, और आप लोगों के सवाल बहुत अच्छे और बहुत आसान बनते हैं आप लोगों के, मतलब इन ऑल जो होता है आप लोगों का अलजेब्रा स्कोरिंग होता है। और मैं बता दूं इससे सवाल बहुत ज्यादा पूछे जा रहे हैं, चार से पांच सवाल आप लोगों से पूछे जा रहे हैं मैट्रिसेस में, तो सोच लीजिए कि कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा ये आप लोगों का। मैट्रिसेस जो है आप लोगों का कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा आप लोगों का, और कितना ही आसानी से आप लोग करेंगे उसको, चार से पांच सवाल, और पता है बड़े ही आराम से सवाल होंगे आप लोगों के, क्योंकि आप लोगों को ये आ जाएगा टॉपिक। जो टॉपिक आसान है मैं बताऊंगी कि टॉपिक आसान है और ये स्कोरिंग है तो इस पे ज्यादा ध्यान दोगे तो चीजें आएंगी आप लोगों को इसकी, ठीक। तो इसका देखते हैं, सबसे पहले हम लोगों को किसी भी चीज की बेसिक जानकारी, मूलभूत जानकारी होनी ही चाहिए कि मैट्रिसेस होता क्या है, उस कॉलम का मतलब क्या होता है, ऑर्डर का मतलब क्या होता है, जो टर्म्स होते हैं आप लोगों के उनके बारे में आपको सबसे पहले जानकारी दी जाएगी, जैसे कि कॉलम, स्तंभ, पंक्ति, कि आप लोगों के पास टाइप्स ऑफ मैट्रिसेस क्या क्या होते हैं। तो रो मैट्रिसेस होती हैं, स्तंभ मैट्रिसेस होती हैं, आइडेंटिटी तत्समक मैट्रिक्स होती है, स्क्वायर वर्ग, upper triangular, lower triangular matrices होती हैं, स्केलर मैट्रिसेस होती है। तो ये सब क्या क्या होती है, ये सब कौन मैट्रिसेस होती हैं, इनके बारे में आपको सबसे पहले दिखाया जाएगा। फिर जैसे हम लोग कोई भी दो नंबरों को जोड़ते हैं, घटाते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं, तो ये सिखाया जाएगा। और सबसे ज्यादा सवाल आप लोगों के आते हैं मल्टीप्लिकेशन, मतलब मल्टीप्लिकेशन ऑफ मैट्रिसेस से आप लोगों के मल्टीप्लिकेशन और एक स्केलर मैट्रिक मल्टीप्लिकेशन अलग है। मल्टीप्लिकेशन से मतलब आप लोगों का गुणन से सबसे ज्यादा आप लोगों के सवाल आते हैं। मतलब आप लोगों को दो मैट्रिसेस को मल्टीप्लाई कैसे करते हैं, इससे सबसे ज्यादा सवाल आप लोगों के मैट्रिसेस में बनते हैं। बड़े ही ट्रिकी प्रश्न बनते हैं जिनको हम लोग बड़ी ही आसानी से कर भी लेंगे, क्योंकि चीजें देखते ही समझ में आएंगी आप लोगों को बच्चों मैट्रिसेस की। ठीक, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि मैट्रिसेस का ट्रेस का क्या मतलब होता है, ट्रांसपोज का मतलब, ये सब टर्म्स को हम लोग समझेंगे। टर्म से ही आप लोगों के सवाल भी बनते हैं बहुत ही ज्यादा, ठीक है, इन सब टर्म से। और मैं बता दूं आप लोगों को पोटेंट मैट्रिसेस, थोड़ी सी स्पेलिंग गलत लिखी हुई यहाँ पर, कोई बात नहीं, ठीक है। ये जो है आप लोगों के सिमेट्रिक मैट्रिसेस क्या होता है, सममित और विषम सममित, उसी तरीके से आप लोगों का आइडियम पोटेंट मैट्रिसेस क्या होता है, ऑर्थोगोनल मैट्रिसेस, इनवॉलेटरी, फिर ये संयुक्त क्या बोलते हैं आप लोगों का, conjugate and transpose conjugate of matrices, ये सब टर्म्स जो है आप लोगों को, ये टर्म अभी आप लोगों को बड़े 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 लग रहे होंगे, लेकिन हम लोग एक एक मिनट के अंदर जानेंगे कि जैसे अभी एग्जाम्पल की तरह बता दूं कि ट्रांसपोज का मतलब होता है कॉलम और रो को आपस में बदल देने को हम लोग ट्रांसपोज कहते हैं। अभी नहीं समझ में आ रहा होगा तो कोई भी दिक्कत की बात नहीं है, धीरे धीरे चीजें जो है आप लोगों को समझ में आ जाएंगी, ठीक है, धीरे धीरे चीजें जो आप लोगों को समझ में आ जाएंगी। फिर आप लोगों का होता है यूनिटरी मैट्रिसेस, ये सब एक टाइप ऑफ मैट्रिसेस है आप लोगों की, तो ये सब चीजें हम लोग बहुत ही आसानी से पढ़ लेंगे, ठीक। चलो आगे चले इसी तरीके से। और दूसरा आता है आप लोगों का डिटर्मिनेंट, सारणिक। ये आप लोगों का मैट्रिसेस दो अलग अलग चैप्टर हैं ये आप लोगों के, लेकिन जो दोनों हैं आप लोगों के, दोनों ही जो है आप लोगों के, ये एक जैसे चैप्टर हैं आप लोगों के, ठीक है, एक जैसे चैप्टर हैं आप लोगों के, ठीक। मतलब कि एक दूसरे से इतना कनेक्टेड है, इतना कनेक्टेड है ये आप लोगों के कि इसके बिना आप लोगों का काम होगा ही नहीं। ये देख लीजिएगा, ये जो है आप लोगों का, जो हम लोग एलिमेंट्री ऑपरेशन करते हैं मैट्रिसेस में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ये भी आप लोगों का एक आप लोगों का ट्रां-, ये सब टर्म्स तो हम लोग दो दो तीन तीन मिनट में समझ जाएंगे। और ये जो है आप लोगों का, ये एक गुणन वाला, और इससे आप लोगों का ये इसका इस्तेमाल जो है आप लोगों का डिटर्मिनेंट्स में, सारणिक में होगा, एलिमेंट्री ऑपरेशन ऑफ मैट्रिसेस में। तो ये आप लोगों के दो टॉपिक्स जो होते हैं काफी इंपॉर्टेंट हैं आप लोगों के मैट्रिसेस में। वैसे यहाँ से भी आप लोगों के सवाल पूछे जाते हैं, लेकिन ये इतने इजी होते हैं कि तुरंत तुरंत बन जाते हैं ये आप लोगों के। जहां से थोड़ा दिमाग लगेगा वो वाले टॉपिक को मैं आप लोगों को बता रही हूँ, ठीक। अब देखिए जरा सा, रो एक्लॉन फॉर्म है ये, एक्लॉन फॉर्म, ठीक है ना, एक्लॉन फॉर्म।
चलो अब देखिए, सबसे पहले डिटर्मिनेंट का डेफिनेशन समझेंगे कि डिटर्मिनेंट भी एक तरीके का आप लोगों का फंक्शन होता है, फलन होता है, ठीक, उसका रूल हम लोग समझेंगे। फिर हम लोग कैसे सारे के सारे ऑर्डर का, सारे के सारे हम लोग क्रम का हम लोग किस तरीके से सारणिक निकालेंगे। फिर आप लोग क्या बोलते हैं, प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट्स देखेंगे। क्या देखेंगे? प्रॉपर्टीज ऑफ डिटर्मिनेंट्स, मतलब आप लोगों के कि डिटर्मिनेंट की कुछ विशेषताएं होंगी आप लोगों की। क्या होंगी आप लोगों की विशेषताएं होंगी आप लोगों की डिटर्मिनेंट की, इसको हम लोग समझेंगे। फिर डिटर्मिनेंट का क्या इस्तेमाल होगा, एप्लीकेशन क्या होगा, प्रयोग क्या होगा, वो देखेंगे। क्या क्या होगा। सबसे पहले आप लोगों का होगा कि हम लोग रो, इससे हम लोग रैंक निकालना सीखेंगे बच्चों, ठीक है, जाति निकालना सीखेंगे हम लोग किसकी, इसकी डिटर्मिनेंट्स की। फिर एक आप लोग कैले हर्मिशियन थ्योरम सीखेंगे, ठीक है, कैले हर्मिशियन थ्योरम को सीखेंगे। और फिर हम लोग देखेंगे कि डिटर्मिनेंट के टाइप्स क्या होते हैं। अब ये यहां पर देखिए, टाइप्स ऑफ डिटर्मिनेंट का मतलब जैसे हम लोगों ने सिमेट्रिक मैट्रिक्स देखा तो सिमेट्रिक मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट क्या होगा, आइडियमपोटेंट मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट क्या होगा, ऑर्थोगोनल मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट क्या होगा, इनवॉलेटरी मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट क्या होगा, ये सब चीजें मैं आप लोगों को बता रही हूँ, ठीक है, कि इन सब का डिटर्मिनेंट्स क्या होगा। फिर सिंगुलर मतलब जिसका डिटर्मिनेंट जीरो हो जाता है, किस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट जीरो हो जाएगा, किस मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट जीरो नहीं होगा। फिर उसके बाद हम लोग देखेंगे इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स, ठीक है, क्या देखेंगे, इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स, उसके मतलब कि कब आप लोगों के डिटर्मिनेंट्स का इनवर्स एग्जिस्ट करेगा, इसको देखेंगे। और फिर यहां पर निकालिए इंपॉर्टेंट एडजॉइंट ऑफ मैट्रिक्स, ये आप लोगों का सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यहां से आप लोगों के सवाल पूछे जाते हैं। एक यहां से आप लोगों का सवाल पूछा जाता है और एक आप लोगों का जो है यहां से एप्लीकेशन ऑफ डिटर्मिनेंट्स में आप लोगों का रो एक्लॉन फॉर्म से आप लोगों का यहां से भी सवाल पूछा जाता है, ठीक है, इन सब फॉर्म से आप लोगों का सवाल पूछा जाता है, ठीक। चलो, तो ये सारे टॉपिक्स आप लोगों को लिख लेना। और फिर कुछ डिटर्मिनेंट्स आप लोगों को एज it is they दिए जाएंगे कि इनका वैल्यू, इस वाले मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट ये होता है, इस वाले मैट्रिक्स का डिटर्मिनेंट ये होता है। कुछ मैट्रिसेस आप लोगों को सिंपली लर्न करने हैं बच्चों, तो वो आप लोगों को, आप लोगों का सामने क्वेश्चन आएगा और उसको आप लोग जस्ट टिक लगाएंगे। मतलब ये सब इजी टॉपिक्स में आप लोगों का आता है। तो मैट्रिसेस एंड डिटर्मिनेंट को छोड़ना मत, क्योंकि इनसे सबसे ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं और बहुत ही आसानी से होते हैं इनके सवाल। सबसे बड़ी चीज होती है ये आप लोगों की, मतलब आप लोगों के सोच लो अगर आप लोगों के पांच से छह सवाल आ रहे हैं तो जरा सोचो, जरा फाइव इंटू फाइव कर दोगे तो पच्चीस मार्क्स अपने आप झोली में आ गए आप लोगों के। पच्चीस मार्क्स बहुत बड़े मार्क्स होते हैं और ये आने वाले क्वेश्चंस होते हैं आप लोगों के, ठीक है। चलो आगे चलते हैं। फिर आप लोगों का आता है बच्चों कंटिन्यूटी, सततता। अब ये देखिए, यहीं पर आप लोगों का यहां से ये आप लोगों का आ जाता है कैलकुलस का पोर्शन। किसका पोर्शन बच्चों? कैलकुलस का पोर्शन आप लोगों का आ जाता है। ये कंटिन्यूटी का पहला टॉपिक। और मैं बता दूं यहीं पर ही, यहां से ही शुरुआत हो जाती है आप लोगों की फलन की, ठीक है।
फलन को समझने का फायदा यही से शुरू हो जाता है आप लोगों का। फंक्शंस को समझने का फायदा जो है आप लोगों का यही से ही शुरू हो जाता है। अब फंक्शंस के बारे में ही हम लोग पढ़ते हैं, क्या-क्या फंक्शंस के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले उनकी लिमिट निकालना सीखेंगे सारे फंक्शंस की। तो पहले फंक्शन की जब तक जानकारी नहीं होगी तब उसकी लिमिट हम लोग निकाल, निकालेंगे कैसे। अब दूसरी चीज, ये आप लोगों का इलेवेंथ का टॉपिक है, लेकिन पूरी की पूरी कंटिन्यूटी लिमिट्स पे ही घूमती है, पूरी की पूरी कंटिन्यूटी लिमिट्स पे घूमती है। मतलब इसको हम लोगों को पूरा पढ़ना है कंटिन्यूटी समझने के लिए, ठीक। तो जो जो टॉपिक्स आपको पूरे पढ़ने हैं वो मैं बता रही हूं आप लोगों को, ठीक। अब देखिए, इनडिटर्मिनेंट फॉर्म को, इनडिटर्मिनेंट फॉर्म को हम लोगों को जो है सबसे ज्यादा देखना है, क्योंकि लिमिट्स जो है हम लोग यहीं पर ही निकालते हैं। आप लोगों के पास जो होते हैं इतने इन, इनडिटर्मिनेंट फॉर्म होते हैं, ये इन्फिनिटी लिखा हुआ है, infinity by infinity, zero into infinity, और फिर आप लोगों के पास होता है जीरो माइनस जीरो, ये और माइनस और नहीं है, ये जीरो माइनस जीरो है, फिर ये वन की पावर इन्फिनिटी, जीरो की पावर जीरो, मतलब कोई भी फंक्शन अगर ये वाला रूप ले लेता है आप लोगों का तो इसका लिमिट्स कैसे निकालेंगे। मतलब हम लोगों को बेसिकली एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सेवन इनडिटर्मिनेंट फॉर्म के बारे में पढ़ना और कंटिन्यूटी भी आप लोगों की इसी से ही होगी। अब देखिए, अब इसको निकालने के लिए कुछ नियमों को देखना पड़ेगा। उन नियमों, उन नियमों, उनमें से दो नियम ये हैं आप लोगों के, एक आप लोगों का है एक एल हॉस्पिटल रूल और एक है आप लोगों का सैंडविच रूल। इन सब की मदद से हम लोग इन वाले लिमिट्स को जो है वो आसानी से सॉल्व करते हैं। हालांकि होते और भी है लिमिट के तरीके, लेकिन ये दोनों आप लोगों के काफी ज्यादा इस्तेमाल में आते हैं, इसीलिए इनको अलग से लिखा हुआ है आप लोगों के, ठीक है, एल हॉस्पिटल रूल और फिर सैंडविच रूल। तो यहां तक आप लोगों का हो गया इलेवेंथ का टॉपिक, जो कि आप लोगों को इस्तेमाल में लाना है, क्या निकालने के लिए, कंटिन्यूटी निकालने के लिए, ठीक। और कंटिन्यूटी जो है आप लोगों को सबसे पहले उसकी डेफिनेशन पढ़नी पड़ेगी। तो कंटिन्यूटी की डेफिनेशन अगर मैं थोड़ा सा बताऊं अगर आप लोगों को, तो कंटिन्यूटी की डेफिनेशन और कुछ नहीं होती आप लोगों की, कंटिन्यूटी की डेफिनेशन होती है आप लोगों की लिमिट एक्स टेंड्स टू, मान लीजिए कोई फंक्शन और एफ ऑफ एक्स, अगर ये आप लोगों के पास एफ ऑफ ए के बराबर आ गया तो ये कंटिन्यूअस हुआ। अभी नहीं समझ में आ रहा है तो छोड़ दो, बाद में जो है हम लोग समझेंगे। तो जब भी हम लोग लिखते हैं कंटिन्यूटी तो हम लोग ये वाला लिमिट जरूर लिखते हैं। तो ये क्या है आप लोगों का, ये यही चीज तो है आप लोगों की, मतलब कंटिन्यूटी निकालने के लिए हम लोगों को लिमिट का जो है इस्तेमाल जो है वो हर जगह होगा, ठीक। और फिर किस तरीके से निकालेंगे, कोई भी चीज निकालने के लिए आप लोगों के पास रूल होना चाहिए, ठीक। तो ये आप लोगों का हो जाता है रूल्स ऑफ कंटिन्यूटी, मतलब हम लोग राइट हैंड साइड से और लेफ्ट हैंड साइड दोनों साइड से निकालेंगे कंटिन्यूअस, कि फंक्शन हम लोगों का यहाँ से भी बढ़ रहा है और यहाँ से भी बढ़ रहा है, और ये एक पोर्शन पे अगर पहुंच रहा है आप लोगों का, जिस पोर्शन पे मुझे पहुंचना चाहिए, तो वो आप लोगों का कंटिन्यूअस फंक्शन हो जाएगा। मतलब आप लोगों का लिमिट ही हम लोग जो है वो निकालेंगे, ठीक। और फिर मान लीजिए लिमिट नहीं निकल रही, मतलब वो फंक्शन कंटिन्यूअस नहीं आ रहा है, तो कैसा है फंक्शन आपका, डिसकंटिन्यूअस हो गया, तो वो आप लोगों की डिसकंटिन्यूटी के टाइप्स को आप लोगों को बताएगा। तो कैसा डिसकंटिन्यूटी है, फर्स्ट टाइप है, सेकंड टाइप है, तो वहां पर हम लोग उस टाइप के बारे में सीखेंगे कि कौन से टाइप का आप लोगों का डिसकंटिन्यूटी है। फिर देखिए कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी जो है आप लोगों का एक टॉपिक ही है, दोनों का चैप्टर एक ही है, लेकिन हम लोग इसको अलग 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 पढ़ते हैं। क्यों? क्योंकि हम लोगों को इनकी जरूरत होती है अलग पढ़ने की। होता तो एक ही चीज ही है, लेकिन हम लोगों को इनकी जरूरत पड़ती है अलग अलग तरीके से पढ़ने की, इसलिए हम लोग इसको अलग अलग पार्ट्स में बांटा है। एनसीईआरटी में आप लोगों को इसका एक ही टॉपिक मिलेगा, कंटिन्यूटी एंड डिफरेंशिएबिलिटी, ठीक है। तो सबसे पहला आता है आप लोगों का डिफरेंशिएबिलिटी में, अवकलनीयता में सबसे पहला चीज होता है आप लोगों का डेफिनेशन। कि देखिए किसी भी चीज का मैं बता दूं, मैं अभी भी जब मैं पढ़ा रही हूं अभी बच्चों को, तो मैं जब डेफिनेशन बताती हूं तो मैं यही बोलती हूं बच्चों को कि बच्चों डेफिनेशन पर, बेसिक डेफिनेशन पर बहुत ध्यान दो, क्योंकि क्वेश्चन अगर बड़े बड़े तरीकों से नहीं होता है तो बेसिक डेफिनेशन से ही होता है आप लोगों का क्वेश्चन। ये मैंने आप लोगों को बहुत, मैं हमेशा से बोलती हूँ और अभी भी syllabus रिकॉर्ड करते हुए भी मैं आप लोगों से यही बोल रही हूँ कि बेसिक डेफिनेशन को जब तक हम नहीं समझते हैं तब तक हम बड़े-बड़े क्वेश्चंस को नहीं कर पाते हैं, ठीक। तो इसीलिए सबसे पहले हम लोगों को इसका बेसिक डेफिनेशन पढ़ना पड़ेगा, परिभाषा पढ़नी पड़ेगी और उसके बाद इसके सूत्रों के बारे में, मतलब इसके फॉर्मूलाज के बारे में देखना पड़ेगा। एक दो फॉर्मूला अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो एक्स की पावर एन का डिफ्रेंसिएशन हो जाता है आप लोगों के पास एन एक्स की पावर एन माइनस वन, कुछ कुछ फॉर्मूला जैसे साइन एक्स का डिफ्रेंसिएशन हो जाता है आप लोगों के पास कॉस एक्स, ठीक है। अब हम लोग ये सब डिफ्रेंसिएशन के बारे में वहां पे पढ़ेंगे, लेकिन हम लोगों को इसके फॉर्मूलाज के बारे में पता होना चाहिए। फिर हम लोगों को अलजेब्रा ऑफ डिफरेंशिएबिलिटी पढ़ना है, मतलब कि अगर मेरे पास फंक्शन डिफरेंशिएबल है तो क्या मेरे पास f plus g function differentiable है कि नहीं है हम लोगों के पास, क्या मेरे पास f into जी डिफरेंशिएबल है कि नहीं है, क्या मेरे पास डिवाइड डिफरेंशिएबल है कि नहीं है, क्या मेरे पास माइनस डिफरेंशिएबल है, अलजेब्रा इनकी प्लस माइनस को हम लोगों को देखना होगा, ठीक। उसके बाद आप लोगों का कुछ रूल आएगा जिससे हम लोग डिफरेंशिएबिलिटी को देखेंगे। सबसे पहला रूल होता है आप लोगों का लेबनीज रूल, मतलब कोई भी चीजों का कोई भी नियम के तहत हम लोगों को चीजें होती है ना, तो हम लोगों का लेबनीज रूल, क्वोशेंट रूल। फिर हम लोग क्या देखेंगे कि अगर मेरे पास फंक्शन का कंपोजिशन है, मतलब एफ ऑफ जी एक्स है, तो इसका डिफरेंशिएबिलिटी कैसे करेंगे, मतलब हम लोग अंत तक फंक्शन को डिफरेंशिएशन करते हैं, ठीक। उसके बाद आप लोगों का आएगा इन दो आपके फंक्शंस में हम लोग एक पढ़ते हैं इम्प्लिसिट फंक्शन और एक्सप्लिसिट फंक्शन, वहां पर हम लोग समझते हैं तो उनका जो आप लोगों के फंक्शन अलग नहीं हो पाते हैं एक्स और वाई में, उनका हम लोग डिफरेंशिएशन कैसे करेंगे ये सब देखेंगे। फिर हम लोग लॉगरिथमिक डिफरेंशिएशन कैसे करेंगे, मतलब हम लोग इन ऑल क्या देखेंगे, डिफरेंशिएशन किस तरीके से किया जाएगा, ठीक। और बेसिक आप लोगों का परिभाषा ही रहेगा। उसके बाद हम लोग उस कोई भी फंक्शन को किस तरीके से तोड़ रहे हैं, किस तरीके से डिफरेंशिएट कर रहे हैं, ये सब चीजें हम लोग सीखेंगे, ठीक। उसके बाद आएगा आप लोगों का हायर ऑर्डर डेरिवेटिव, मतलब एक से ज्यादा बार अगर डिफरेंशिएशन करते हैं तो किस तरीके से करते हैं फंक्शन का डिफरेंशिएशन, ये सब चीजों को हम लोग देखेंगे बच्चों, ठीक। चलिए अब आगे चलते हैं। आगे चले तो हम लोगों का आता है, अब देखिए ये लिख लीजिए, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है आप लोगों का, अवकलन का यूज, मतलब कि किस तरीके से आप लोग डेरिवेटिव का यूज करेंगे, इस्तेमाल करेंगे, और इससे आप लोगों के पांच छह छह सवाल तो निश्चित ही निश्चित हैं आप लोगों के। बच्चों को थोड़ा सा कठिन लगता है, लेकिन मैं बता दूं बिल्कुल भी कठिन नहीं है। अगर डिफरेंशिएशन करना आता है तो उनका इस्तेमाल करना क्यों नहीं आएगा। कोई भी फंक्शन का अगर डिफरेंशिएशन करना आ रहा है तो उसका इस्तेमाल हम लोग क्यों नहीं करना जान पाएंगे। तो यहाँ पर आपका सबसे मेन चीज होता है ग्राफ, जो कि हम लोग कौन से में पढ़ते हैं, फंक्शन में पढ़ते हैं। और अगर फंक्शन में हम लोगों ने अच्छे से पढ़ाई की है तो ये वाला टॉपिक हमको पूरी तरीके से समझ में आएगा। ठीक बच्चों, इसीलिए फंक्शन से भले सवाल ना आए, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट कैलकुलस का जो जड़ होता है आप लोगों का फंक्शन ही होता है आप लोगों का। ठीक है बच्चों, इसीलिए इसको बहुत ही मन लगा के आप लोगों को पढ़ना है फंक्शंस को। फंक्शन से सबको डर लगता है, जितने भी बच्चे मुझसे मिलते थे सभी वो यही बोलते थे कि मैम फंक्शन नहीं समझ में आ रहा है, फंक्शन नहीं समझ में आ रहा है। लेकिन एक दिन आप लोगों को जब पढ़ेंगे हम लोग तो समझ में पक्का ही पक्का आएगा फंक्शन आप लोगों को। ठीक है, ये आप लोगों का दूसरा टॉपिक रहता है। चलिए फिर अब हम लोग क्या-क्या चीजें निकालेंगे। देखिए डिफ्रेंसिएशन का मतलब क्या होता है और उसका डेली लाइफ में क्या मतलब है, इसको हम लोग सीखेंगे। ठीक, जैसे कि रेट ऑफ चेंज मतलब मर-, मा, मात्राओं में परिवर्तन को हम लोगों को कहते हैं डिफ्रेंसिएशन करना। डिफ्रेंसिएशन क्या है, छोटे छोटे पार्ट्स में डिवाइड ही करना ना, मतलब उसका चेंज निकालना कि क्या हो रहा है छोटी छोटी पार्ट्स में चेंज, इसका मतलब ये होता है, वो हम लोग डिफ्रेंसिएशन से सीखेंगे। कोई भी फंक्शन बढ़ता हुआ है, वर्धमान है कि ह्रासमान है, मतलब इंक्रीजिंग है डिक्रीजिंग है, किससे सीखेंगे, डिफ्रेंसिएशन से सीखेंगे। कोई भी फंक्शन का अगर हम लोगों का फंक्शन का ग्राफ है और उसके टेंजेंट के बारे में हम लोगों को जानना है तो किससे सीखेंगे, डिफ्रेंसिएशन से सीखेंगे। किसी भी फंक्शन के ग्राफ का नॉर्मल मतलब उसमें 90 डिग्री बन रहा है तो किससे सीखेंगे, डिफ्रेंसिएशन से सीखेंगे। कोई भी अगर हम लोगों को किसी भी चीज में एरर निकालना है, गलती निकालनी है, तो एरर क्या है, छोटी छोटी क्वांटिटी ना, तो छोटा छोटी छोटी चीजें किससे सीखेंगे, डिफ्रेंसिएशन से सीखेंगे। और फिर कुछ थ्योरम्स हैं जो कि जिसमें डिफ्रेंसिएशन का यूज है, तो उसमें से एक थ्योरम है आप लोगों के पास रोलेंस मीन वैल्यू थ्योरम और लैग्रेंजेस मीन वैल्यू थ्योरम, वो भी हम लोग किससे सीखेंगे, डिफ्रेंसिएशन से ही सीखेंगे। फिर आप लोगों का आता है बच्चों मैक्सिमम मिनिमम, मतलब कि कोई भी फंक्शन आप लोगों का उच्चतर वैल्यू कब लेगा, न्यूनतम वैल्यू कब लेगा, किससे सीखेंगे, डिफ्रेंसिएशन से सीखेंगे। अब इसके बाद अगला टॉपिक क्या आता है आप लोगों का बच्चों, अगला टॉपिक आता है आप लोगों का इंटीग्रल, जो कि आप लोगों के दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। सवाल इससे तो बहुत आते हैं आप लोगों के, लेकिन जो है आप लोगों का जो ये आप लोगों के इससे सवाल तो काफी अच्छे आते हैं, लेकिन थोड़ा सा ये बच्चों को ट्रिकी लगता है। फॉर्मूलाज बहुत ढेर सारे, चीजें बहुत हार्ड, मतलब आप लोगों के पास थोड़ा सा लेंदी चला जाता है क्वेश्चन। तो क्वेश्चन अगर आए आप लोगों को तो इससे आप लोगों को करना है, और अगर ना आए बच्चों थोड़ा सा इसको स्किप कर, स्किप मैं करने के लिए नहीं कहूंगी। प्रश्नावली में आप लोगों को 50 में से 40 सवाल करने हैं आप लोगों को, तो आप लोग जो छोड़े, मैं कहूं इसी से छोड़े, क्योंकि इंटीग्रल्स के क्वेश्चंस जो होते हैं थोड़े से लेंदी हो जाते हैं, करते जाओ करते जाओ करते जाओ, कभी कभी आंसर नहीं आता। ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही नहीं आएगा आंसर, आते हैं आंसर्स, आते भी हैं आप लोगों के, ठीक। इसीलिए आप लोगों को इसको थोड़ा सा समझ के करना है ताकि आप लोगों का इंटीग्रल्स जो है वो हो जाए अच्छी तरीके से। तो सबसे पहला आप लोगों को इंटीग्रल्स की डेफिनेशन सीखनी है और क्या समझना है कि आप लोगों का अवकल जो इंटीग्रल्स होता है, समाकलन होता है, वो अवकलन का उल्टा होता है। जैसे प्लस का माइनस, मल्टीप्लाई का डिवाइड, वैसे ही डिफरेंशिएशन का इंटीग्रेशन होता है आप लोगों का। फिर कुछ फॉर्मूलाज पढ़ने हैं आप लोगों को, फिर आप लोगों को कैसे आप लोगों को करना है इंटीग्रेशन वो पढ़ना है। फिर कुछ चीजों को हम लोग कुछ चीजों में कुछ चीजें मिला देते हैं, सब्सटीट्यूट कर देते हैं, तब इंटीग्रेशन कैसे होगा ये सब देखना है। फिर एक दो आप लोगों के पास तरीके हैं, पार्शियल फंक्शन से कैसे इंटीग्रेशन करना है, फिर हम लोगों को पार्ट्स में पार्ट्स में कैसे इंटीग्रेशन करना है, ये सब चीजें आप लोगों को सीखना है, ठीक। फिर इररेशनल फंक्शन का इंटीग्रेशन कैसे होगा, यहां तक आप लोगों का पार्ट होता है इनडेफिनेट इंटीग्रल्स का। फिर आप लोगों का आता है डेफिनेट इंटीग्रल्स का। मैं बता दूं डेफिनेट इंटीग्रल्स के क्वेश्चन ज्यादा आसानी से हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें कुछ आप लोगों के पास कुछ टूल्स ज्यादा मिल जाते हैं कि चीजें कर लेते हैं आप लोग। इसमें आप लोगों के पास टूल्स थोड़े से कम होते हैं, तो ज्यादातर लोग पता है इसको ना इनवर्स काम करना शुरू करते हैं, मतलब आप लोगों के ऑप्शन से, चारों ऑप्शन से यूज करके आप लोगों का आंसर निकालते हैं लोग, ठीक। तो ये काम भी आप लोग कर सकते हैं। तो वो जब पढ़ाया जाएगा तो कैसे जल्दी जल्दी करें वो हम लोग आप लोगों को सिखाया जाएगा, ठीक। बाकी जो है वो तो आप लोग देखेंगे ही। अगर चीजें लेंदी जाएंगी तो थोड़ा सा छोड़ने की कोशिश करिएगा, और चीजें आएंगी तो आप लोग एकदम अच्छे से करेंगे। फिर आप लोगों का आता है डेफिनेट इंटीग्रल्स। इसमें भी आप लोग वही चीज सीखते हैं कि कैसे सब्सटीट्यूशन से इंटीग्रेशन करें, और ये जो प्रॉपर्टीज होती हैं इसके माध्यम से आप लोगों के सबसे ज्यादा सवाल आते हैं, सबसे ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं इसकी प्रॉपर्टीज से कि डेफिनेट इंटीग्रल्स की प्रॉपर्टीज क्या होंगी आप लोगों की। जैसे आप लोगों के पास इन डेरिवेटिव का यूज होता है, वैसे ही आप लोगों का इंटीग्रल का भी इस्तेमाल होता है। आप लोगों के पास क्या होता है कि इसका इस्तेमाल कैसे करें, तो इसका इस्तेमाल एक ही होता है, हम लोग क्षेत्रफल निकालने में करते हैं, एरिया निकालने में करते हैं। इससे बहुत ही आसान चैप्टर, एक से दो सवाल तो आराम से हमेशा ही आते ही आते हैं आप लोगों के, ठीक। चलिए अब आता है आप लोगों का डिफरेंशियल इक्वेशन, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पांच से छह सवाल और सबसे इजी टॉपिक आप लोगों का, सबसे इजी टॉपिक कैलकुलस का सबसे इजी टॉपिक है आप लोगों का, ठीक, जिसमें हम लोगों को पढ़ना है बच्चों ऑर्डर और डिग्री निकालना। कुछ हम लोगों को कुछ हम लोगों को क्या बोलते हैं, कैसे हम लोग कर्व से डिफरेंशियल इक्वेशन निकाले, डिफरेंशियल इक्वेशन से कर्व कैसे निकाले, उसको पढ़ना है हम लोगों को, ठीक। मतलब वही चीज कि हम लोग डिफरेंशियल इक्वेशन से कर्व कैसे निकालें और कर्व से हम लोग डिफरेंशियल इक्वेशन कैसे निकालें। फिर हम लोगों को दो चीजों के बारे में पढ़ना है। आप लोगों का एक जनरल सॉल्यूशन आता है, पर्टिकुलर सॉल्यूशन आता है। जब कांस्टेंट की वैल्यू हम लोगों को मिल जाती है तो वो पर्टिकुलर सॉल्यूशन हो जाता है, और कांस्टेंट हम लोग एक जनरल रखते हैं तो वो आप लोगों का हो जाता है बच्चों क्या, जनरल सॉल्यूशन। तो ये हम लोग हम लोग इसमें सीखेंगे। फिर हम लोग किस तरीके से निकालेंगे, हम लोगों को ज्यादातर यहाँ पर फर्स्ट ऑर्डर और फर्स्ट डिग्री का ही सिर्फ और सिर्फ पढ़ना है। आप लोगों के होते तो ऑर्डर बहुत ढेर सारे हैं, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को ट्वेल्थ में सिर्फ और सिर्फ पहला ऑर्डर और पहला डिग्री के बारे में ही पढ़ना है, ठीक। और फिर इसका ज्योमेट्रिकल मीनिंग और फिजिकल मीनिंग क्या होता है, और फिर लास्ट में ऑर्थोगोनल ट्रेजेक्टरी। ऑर्थोगोनल का मतलब होता है जहां पे 90 डिग्री काटे कोई भी कर्व, ठीक। इसके बारे में हम लोगों को पढ़ना है डिफरेंशियल इक्वेशन, ठीक। तो इनको आप लोगों को लिख लेना है। वन ऑफ द इजी और one of the important chapter है। अब ये आता है आप लोगों का कैलकुलस का पोर्शन खत्म होता है, ट्रिग्नोमेट्री का पोर्शन खत्म होता है आप लोगों का। ये आप लोगों का आता है वेक्टर थ्री डी का टॉपिक, ठीक है। क्या है वेक्टर अलजेब्रा, सदिश बीजगणित, ठीक। तो सबसे पहले हम लोगों को समझना पड़ेगा कि वेक्टर में और स्केलर में क्या फर्क होता है, फिर वेक्टर्स के प्रकार देखने होंगे, फिर टाइप्स ऑफ वेक्टर्स। मैं बता दूं वेक्टर और थ्री डी सबसे बहुत ही ज्यादा स्कोरिंग होता है, सबसे इजी और क्वेश्चन आने वाला, मिला के पांच छह छह सवाल आप लोगों के आराम से बनते ही बनते हैं। लास्ट पेपर में, लास्ट ईयर के पेपर में हर टॉपिक से आप लोगों के बन रहे थे, ठीक। फिर उनका लीनियर कॉम्बिनेशन क्या हुआ, कुछ formula, distance formula, modulus function जो आप लोगों का आता है, जहां से क्वेश्चन आता है वो होता है आप लोगों का vector and scalar triple product. यहां से आप लोगों के ज्यादा सवाल बनते हैं। वेक्टर प्रोडक्ट, क्रॉस प्रोडक्ट क्या होता है, इन सबसे ज्यादा सवाल बनते हैं आप लोगों के, ठीक। बाकी एप्लीकेशन ऑफ ज्योमेट्री इसलिए पढ़ाई जाती है ताकि आप लोग इसका वेक्टर में इसका थ्री डी का इस्तेमाल कर सके, ठीक है, इसीलिए आप लोगों को पढ़ाई जाती है। फिर आता है आप लोगों का थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री, जिसमें आप लोगों को सबसे पहले इलेवेंथ के टॉपिक को पढ़ना पड़ेगा। मतलब टू डी, टू डी मतलब स्ट्रेट लाइन के बारे में पढ़ेंगे कि नहीं पढ़ेंगे आप लोग। जब तक रेखा के बारे में नहीं पढ़ेंगे तब तक प्लेन के बारे में समझ में नहीं आएगा आप लोगों को, ठीक। तो ये जो है आप लोगों का relation between two D and three D पढ़ेंगे। फिर कुछ फॉर्मूला जो आप लोगों का टू डी और थ्री डी में कनेक्टेड होगा, जैसे डिस्टेंस फॉर्मूला आप लोग टू डी में पढ़ते थे, वैसे ही डिस्टेंस फॉर्मूला, फॉर्मूला आप लोग थ्री डी में पढ़ेंगे। फिर साइन कोसाइन रूल्स पढ़ेंगे आप लोग। फिर लाइन और प्लेन की इक्वेशन, लाइन की इक्वेशन जैसे आप लोग टू डी में x y is equals to m x plus c line की इक्वेशन होती थी ना, वैसे ही आप लोग इसका थ्री डी में आप लोग हम इसमें पढ़ेंगे आप लोग की इसमें लाइन की इक्वेशन क्या होती है आप लोगों की। ये आप लोगों की लाइन की इक्वेशन होती है जिसमें आप लोग अलग अलग लाइन की इक्वेशन होती है आप लोग, तो वहां पे आप लोग पढ़ेंगे। यहाँ पे आप लोगों का जेड कॉफिशिएंट जो है एक और आ जाएगा आप लोगों का, तो इसके बारे में पढ़ेंगे आप लोग थ्री डी में लाइन की इक्वेशन। फिर वैसे ही थ्री डी में प्लेन की इक्वेशन को समझेंगे, A x plus b y plus c z plus d is equals to zero, ठीक। और वैसे ही दो प्लेन के बीच में, दो लाइंस के बीच में क्या एंगल बन रहा है, दो प्लेन के बीच में क्या एंगल बन रहा है आप लोगों का, दो प्लेन का बीच का शॉर्टेस्ट डिस्टेंस कितना है आप लोगों का, और एक लाइन और एक प्लेन के बीच में एंगल क्या बन रहा है आप लोगों का, ये सब चीजें आप लोग पढ़ेंगे किसमें बच्चों, थ्री डी में पढ़ेंगे, ठीक। फिर आता है आप लोगों का लीनियर प्रोग्रामिंग। पहले जब इलेवेंथ और ट्वेल्थ का टॉपिक पूछा जाता था आप लोगों से तो लीनियर प्रोग्रामिंग पढ़ाया ही नहीं जाता था, क्योंकि पूछता ही नहीं था सवाल, तो पढ़ाया क्यों जाए। लेकिन जब से ट्वेल्थ ट्वेल्थ पूछने लग गया तब से पढ़ाया पूछा जा रहा है, तो इसको हम लोग एक से दो लेक्चर में कंप्लीट भी कर देंगे और बहुत ईजी टॉपिक है। बस क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ ग्राफ का इस्तेमाल और स्ट्रेट लाइन पूरा का पूरा इस पे आप लोगों का बेस्ड होता है। आप लोगों का ग्राफ बनाना आ गया इक्वेशन का तो आप लोग आराम से इसको कर जाएंगे। टाइप्स ऑफ प्रॉब्लम होते हैं, लेकिन बनाना आप लोगों को एट the end graph है, यही से सवाल पूछा जाता है। और ग्राफ अगर बना लिया कोई भी प्रॉब्लम का तो आप लोग कर जाते हैं इसके सवाल को, ठीक। तो मीनिंग समझेंगे पहले इसका, फिर ग्राफ पढ़ेंगे। देखो फिर देखो जैसे मान लो इसका ग्राफ जो है ऐसा आया और ऐसा आया, तो ये ग्राफ जो है इसमें डिफाइन हो रहा है, तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, संभव क्षेत्र, फिजिबल रीजन। तो इसी फिजिबल रीजन की बात करनी है हम लोगों को, फिर बस यही काम रहेगा आप लोगों का, ठीक। फिर आता है आप लोगों का बच्चों प्रोबेबिलिटी, प्रायिकता। क्या आता है आप लोगों का, प्रायिकता। सबसे ज्यादा आप लोगों का थोड़ा सा बच्चों को लेकिन हार्ड लगता है ये टॉपिक, मैं बता दूं आप लोगों को, लेकिन इससे आप लोगों के पांच से छह सवाल हर पेपर में पूछे गए हैं। लेकिन बच्चों मैं आप लोगों को बताऊं, जो सवाल पूछे गए हैं आप लोगों से वो इतने आसान पूछे गए हैं, इतने आसान पूछे गए हैं कि आप लोग सिंपल और सिंपल फॉर्मूला बेस से ही उन सवालों को कर देंगे। इतने आसान सवाल आप लोगों से पूछे गए हैं किसमें, प्रोबेबिलिटी में, प्रायिकता में, ठीक। इसलिए इस चैप्टर को छोड़ना मत, लोगों को हार्ड लगता है तो लोग पूरा छोड़ देते हैं, ठीक, लेकिन इसको छोड़ना मत। फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आएगा तो बहुत ही आराम से होएगा आप लोगों से सवाल, ठीक है, बिल्कुल होएगा सवाल इसका, ठीक। तो सबसे पहले हम लोगों को क्या समझना होगा, परमुटेशन एंड कॉम्बिनेशन, जो कि आप लोगों का इलेवेंथ का टॉपिक है, ठीक है, पीएनसी आप लोगों का, ठीक, इसको आप लोगों को समझना होगा। इसी से आप लोगों का पूरा का पूरा होगा क्या, प्रोबेबिलिटी, प्रायिकता। बेसिक डेफिनेशन आप लोग देखेंगे कि क्या होगा, और उसमें आप लोग देखेंगे कि सारा का सारा आप लोगों को क्या करना होगा, ये आप लोगों का ये होगा क्या, प्रोबेबिलिटी का इस्तेमाल होगा, बेसिक मतलब देखेंगे आप लोग परमुटेशन कॉम्बिनेशन का आप लोगों का इस्तेमाल होगा। फिर आप लोगों का है rules, addition, subtraction, addition multiplication, rule on probability, मतलब कि दो इवेंट हो रहे हैं तो उनको कब एडिशन करेंगे, कब मल्टीप्लाई करेंगे, इस चीज को समझेंगे हम लोग, ठीक। क्योंकि जरूरी थोड़ा ना घटनाएं आप लोगों की एक बार में एक ही हो रही हो, एक बार में दो भी तो हो सकती हैं घटनाएं, तो इन चीजों को हम लोग समझेंगे बच्चों प्रोबेबिलिटी में, ठीक। फिर उसका यूज क्या, परमुटेशन कॉम्बिनेशन का यूज क्या होगा। फिर कंडीशनल प्रोबेबिलिटी, देखिए इन दोनों का मतलब क्या होता है अभी थोड़ा समझ लीजिए। कंडीशन लगाना, मान लीजिए एक घटना दूसरी घटना को इफेक्ट करेगी। मान लीजिए बारिश अगर हुई तो मैं पेपर देने नहीं जाऊंगी, तो बारिश की घटना आप लोगों की पेपर की देने की घटना को इफेक्ट कर रही है, इसीलिए यहाँ पर क्या आ जाएगी, कंडीशन आ जाएगी आप लोगों की, तो कंडीशनल प्रोबेबिलिटी हो जाएगा। लेकिन मान लीजिए वो दोनों इंडिपेंडेंट है इवेंट, प्रधानमंत्री कल दिल्ली में आएंगे, आज मैं गुजरात में पेपर दूंगी, तो दिल्ली में आ रहे हैं प्रधानमंत्री एक अलग घटना है और मैं गुजरात में पेपर दे रही हूँ दूसरी घट, दो, दो अलग अलग घटनाएं हैं, मतलब ये आपस में इंडिपेंडेंट है, मतलब इसका लेना देना ही नहीं आपस में, तो उनके बारे में पढ़ेंगे, इंडिपेंडेंट और डिपेंडेंट के बारे में, ठीक है, उन घटनाओं के बारे में पढ़ेंगे हम लोग। और फिर हम लोग देखेंगे कि ट्री डायग्राम, ये एक आप लोग के पास बेस थ्योरम होता है जो कि इससे रिलेटेड होता है, इससे सवाल पूछे जाते हैं, तो ये आप लोगों का ये चीज देखेंगे, थ्योरम के बारे में समझेंगे, उसी समय समझेंगे जब हम लोगों के सवाल आएंगे। बच्चों सवाल आप लोगों के यहां से पूछे गए हैं, ये सारा का सारा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है, पूछे हालांकि यहां से भी गए हैं, लेकिन जो आसान सवाल पूछे गए हैं आप लोगों से वो यहां से, मतलब फॉर्मूला बेस्ड। अगर आप लोगों से कोई फॉर्मूला बेस्ड, मान लीजिए नंबर दे दिया और बोला कि उनको जोड़ दो, तो जोड़ नहीं दोगे, घटा दो तो घटा नहीं दोगे, तो वही काम है। नंबर दे दिया उसको फॉर्मूला में रख दो तो रख नहीं दोगे आप लोग। तो ये बहुत ही आसान यहाँ से सवाल पूछे गए और यहाँ से तीन सवाल लगभग लगभग पूछे जा रहे हैं। मान लीजिए प्रोबेबिलिटी में पांच सवाल आ रहे हैं तो उसमें से तीन सवाल आप लोगों के पूछे गए इससे और दो ही सवाल पूछे गए आप लोगों के बच्चों कहाँ से, दो ही सवाल आप लोगों के यहाँ से पूछे गए, क्या बोलते हैं, हार्ड वाले पूछे गए। तो क्यों छोड़ना इस चैप्टर को जब हम लोगों के इजी सवाल हो जाएंगे तो, ठीक, इसीलिए इस चैप्टर को करना है। अब आप लोगों का देखिए मिसलिनियस इलेवेंथ कॉन्सेप्ट यूज, जब से मतलब कि देखिए यूज किस तरीके से होगा आप लोगों का इलेवेंथ कॉन्सेप्ट, ठीक है, फॉर्म यूज ऑफ ट्रिग्नोमेट्री होगा, बहुत जरूरी है। फॉर्मूलाज होगा, फॉर्मूलाज में क्या क्या यूज होगा आप लोगों का, क्वाड्रेटिक वाले फॉर्मूला, द्विघात समीकरण वाले फॉर्मूला, सीक्वेंस एंड सीरीजेस का फॉर्मूला, इन सब चीजों का आप लोगों के फॉर्मूला इस्तेमाल होंगे इसके। देखिए तो जरा सा देखिए ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूला इस्तेमाल होगा, ग्राफ इस्तेमाल होगा, डोमेन इस्तेमाल होगा, रेंज, मतलब जो जो चीजें आप लोगों के इलेवेंथ की इस्तेमाल होंगी वो मैं आप लोगों को यहाँ पे लिखी हुई हूँ। सीक्वेंस एंड सीरीजेस का, श्रेणी का, जिसमें आप लोगों को एपी मतलब समांतर श्रेणी, गुणोत्तर श्रेणी, हरात्मक श्रेणी और कुछ स्पेशल सीरीज के आप लोगों को फॉर्मूलाज बताए जाएंगे, जिनका इस्तेमाल जिनका इस्तेमाल टूल की तरह होगा चीजों को ठीक करने में। जैसे गाड़ी को ठीक करने में पेचकस या ये सब काम आता है ना, तो वही आपका गाड़ी जो है वो मेन काम है, लेकिन उसको ठीक करने का काम आएगा आप लोगों का ये, ठीक है, ठीक करने का काम आएगा आप लोगों का ये। उसी तरीके से आप लोगों का बाइनोमियल थ्योरम इस्तेमाल होगा, जैसे मैंने स्ट्रेट लाइन बताई वैसे ही सर्किल, पैराबोला, इलिप्स और हाइपरबोला का भी थोड़ा थोड़ा इस्तेमाल होगा आप लोगों का, ठीक। अब हम लोग जरा देख लेते हैं कि सवाल किस तरीके से पूछे गए। बच्चों ये जो दो पेपर है ना, तीन पेपर जो है आप लोगों के, शुरुआत के जो तीन पेपर है आप लोगों के, वो मैंने लिया हुआ है आप लोगों का कहां से, प्योर मैथमेटिक्स वाले से। और ये जो लास्ट के दो पेपर हैं आप लोगों के, वो मैंने बच्चों लिया हुआ है आप लोगों का, जिन्होंने अप्लाइड मैथमेटिक्स ली थी। तो देखिए जहां पे मैंने मिसलिनियस लिखा हुआ है ना, देखिए 23 और 25 सवाल, आप लोग बोलेंगे मिसलिनियस है 23 और 25 सवाल पूछ दिए गए। तो मैं बच्चों बता दूं आप लोगों को, ये आप लोगों के 23 और 25 सवाल पता है कैसे थे? जनरल मैथमेटिक्स के थे, जो आप लोगों के कुछ तो आप लोगों को मुझे ही नहीं समझ में आ रहे थे पूछा क्या है, क्योंकि वो स्टैटिस्टिक्स पोर्शन के थे जो आप लोगों को ग्रेजुएशन में पढ़ाया जाता है। इसीलिए भूल कर भी आप लोगों को अप्लाइड मैथमेटिक्स नहीं लेना है। क्यों? अगर आपने अप्लाइड मैथमेटिक्स ले ली तो सोच लो आप लोगों के अपने आप ही तेईस सवाल आप लोग नहीं करने वाले हैं। यहाँ पे पच्चीस सवाल आपके कोर्स के थे ही नहीं, जो कोर्स का था दो चार तीन एक एक दो एक, यही वाले थे आप लोगों के सवाल, ठीक है। तो ये बात समझ लेना। अब मैं आप लोगों को देखिए, आप लोगों का ब्रैकेट में पैराग्राफ लिखा हुआ है ना, तो अगर एक पैराग्राफ आप लोगों को दिया रहता है तो उसमें आप लोगों के पांच सवाल देता है। एक पैराग्राफ से पांच सवाल, मतलब एक को एक पैराग्राफ से पच्चीस सवाल आप लोगों के, सॉरी पच्चीस मार्क्स का एक आप लोगों का पैराग्राफ होता है, फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव। तो देखो जरा सा, फंक्शन से एक पैराग्राफ आप लोगों का पूछ दिया गया था, उसी तरीके से थ्री डी से पैराग्राफ पूछा गया, आप लोगों का एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल से एक पैराग्राफ पूछ दिया गया, यहाँ पे भी एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल से, यहाँ पर आप लोगों का थ्री डी से, यहाँ पर आप लोगों का मिसलिनियस से पूछा गया था पैराग्राफ आप लोगों का, ठीक। तो देख लीजिए सवाल आप लोगों के बन बहुत अच्छे रहे हैं, लेकिन गलती से भी आप लोग जो है वो यहाँ वाला काम नहीं करेंगे कि आप लोग जो है अप्लाइड मैथमेटिक्स ले लें, क्योंकि तुरंत आप लोगों का आधा पेपर लगभग लगभग पच्चीस सवाल आप लोगों से चले गए, मतलब फिफ्टी परसेंट पेपर आप लोगों को आता ही नहीं है। फिफ्टी परसेंट पेपर आप लोगों को इसका मतलब है कि आता ही नहीं है अगर आप लोगों ने ये समझ लिया कि पेपर मेरे साथ ऐसा काम कर रहा है तो, ठीक। इसीलिए याद करके आप लोगों को प्योर मैथमेटिक्स ही लेना है जब आप लोग काम करेंगे अपना पेपर का, जब आप लोगों को पेपर में चूज करने के लिए बोला जाएगा तो, ठीक। बात समझ में आ गई है। तो ये चीज आप लोगों का रहा। टॉपिक डिस्ट्रीब्यूशन किस तरीके से होगा आप लोगों का। फंक्शन में देखिए ज्यादा सवाल नहीं पूछे गए हैं, लेकिन इसका इस्तेमाल पूरा कहाँ से शुरू है, कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी, इंटीग्रल्स यहाँ पे शुरू है। तो ये देखिए यहाँ पे, यहाँ से पांच सवाल, यहाँ से तीन सवाल, तीन सवाल, देखो तो जरा सा, तीन तीन छह पांच, कितना हो गया आप लोगों के पास, ग्यारह बारह, पूरे बारह सवाल पूछ दिए गए। और ये ये भी छह गिनो, एप्लीकेशन ऑफ इंटीग्रल्स भी गिनो, फिर आप लोग देखोगे कि यूज आप लोगों का ये पूरा का पूरा फंक्शन यहाँ पर होगा। तो ये आप लोगों का फंक्शन इस तरीके से इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट फंक्शन से सवाल नहीं पूछेगा, लेकिन इसके इस्तेमाल से जरूर पूछेगा आप लोगों से सवाल। अब मैं आप लोगों को बताऊं, पहले आप लोगों के सिंपल सिंपल क्वेश्चंस आते थे, लेकिन अब क्वेश्चन के पैटर्न्स भी इन्होंने चेंज कर दिए हैं। कुछ पैटर्न्स के क्वेश्चन आ जाते हैं जिसमें आप लोगों के पास सबसे पहला पैटर्न होता है आप लोगों के पास जो नॉर्मल क्वेश्चंस आते हैं जिनके चार पार्ट्स होते हैं, ठीक, वो करना होता है आप लोगों को। दूसरा होता है आप लोगों के पास पैराग्राफ टाइप क्वेश्चन की एक पैराग्राफ दे देता है, उससे पांच सवाल दे देता है आपको। फिर आता है आप लोगों का मैच दी फॉलोइंग का टाइप, और लास्ट में आता है आप लोगों का स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन और एक असर्शन एंड रीजन वाला क्वेश्चन। तो ये सारे टाइप्स के आप लोगों को क्वेश्चन एक बार देखने हैं, क्योंकि देखो बच्चों को ना क्या होता है ना, प्रश्नों के हल पता चल जाते हैं लेकिन ऑप्शन नहीं मैच कर पाते हैं। तो इसीलिए हम लोग प्रश्न तो करेंगे, साथ साथ में हम लोग डिफरेंट टाइप की भी चीजों को पढ़ेंगे, जैसे पैराग्राफ के क्वेश्चन को किस तरीके से हल करना है, किस तरीके से हम लोगों को मैच द फॉलोइंग के क्वेश्चन को डील करना है, किस तरीके से हम लोगों को असर्शन एंड रीजन के क्वेश्चन को डील करना है, किस तरीके से हम लोगों को स्टेटमेंट वाले क्वेश्चन डील करना है। तो इन सब चीजों को भी हम लोग अलग अलग देखेंगे। देख लीजिए, थोड़ा सा मैं आप लोगों के लिए टाइप्स लेकर आई थी क्वेश्चंस के, तो उसको देख लीजिए। ये आप लोगों का था बच्चों पैराग्राफ, ये थ्री डी में आप लोगों का पैराग्राफ पूछा था आप लोगों का। अभी प्रश्न आप लोगों का इंग्लिश में सिर्फ और सिर्फ इसलिए है क्योंकि जिस बच्चे का ये पेपर है उसने इंग्लिश में अटेम्प्ट किया था और उसका ही मैंने यहाँ पर जो मुझे पेपर मिला उसका स्क्रीनशॉट मैंने लिया हुआ है, जो बच्चे ने मुझे पेपर दिया था। ठीक, तो ये पैराग्राफ रहेगा, उसके पांच सवाल आप लोगों के रहेंगे। ठीक, उसी तरीके से देखिए मैच दी फॉलोइंग का है आप लोगों का। मैच दी फॉलोइंग में अगर कोई भी दो ऑप्शन के आप लोगों को आंसर पता चल जाते हैं तो चारों के चारों हम लोगों को, हम लोग वहां से अपना ऑप्शंस कट करके आंसर्स निकाल लेते हैं। तो इस चीज को सीखेंगे। फिर आप लोगों का है ये नॉर्मल क्वेश्चन आप लोगों का कि ये चार ऑप्शन है, चारों में से कोई एक टिक करना है। फिर आप लोगों का ये रहा स्टेटमेंट वाला क्वेश्चन कि कुछ स्टेटमेंट दे दिए, कौन सा स्टेटमेंट आप लोगों का ट्रू है, मतलब ये अलग से चार सवाल है आप लोगों के। देखिए ये सवाल आप लोगों का कंटिन्यूटी और आप लोगों का डिफरेंशिएशन से है, मतलब आप लोगों का अवकलन और ये सततता से है आप लोगों का। लेकिन क्वेश्चन किसका है, मॉडुलस फंक्शन का है ना, देख रहे हो। और मॉडुलस आप लोग कहां पे पढ़ोगे, मापक फलन आप लोग पढ़ोगे फलन के टॉपिक पे, फंक्शन के टॉपिक पे। तो है ये डिफरेंशिएशन का क्वेश्चन, लेकिन यूज आप लोगों का फंक्शन का होगा। ठीक, इस तरीके से आप लोगों के टॉपिक्स डिवाइडेड हैं। तो बच्चों ये रहा हम लोगों का syllabus जिसमें हम लोगों को इलेवन ट्वेल्थ किस तरीके से पढ़ना है, ये चीज हम लोगों ने देखी। ठीक बच्चों, तो इसको बहुत ही अच्छे से समझना, पढ़ना, एक जगह नोट बना लेना, फिर syllabus शुरू करना का क्या क्या आप लोगों का इलेवेंथ का टॉपिक इस्तेमाल होगा, इस चीज को भी देख लेना, समझ लेना, क्योंकि ये कह देना कि इलेवेंथ नहीं आएगा ये आप बहुत गलत है, ये अपने आप में एक झूठ है, फॉल्स है, लाई है। इसीलिए आप लोगों को इलेवेंथ को पढ़ते हुए आप लोगों को ट्वेल्थ को पढ़ना है और सारे तरीके के सवालों को देखना है। तो ये तो रहा आप लोगों का syllabus. अब मन लगा के पढ़िए, कोचिंग आप लोगों की शुरू हो रखी है, ऑनलाइन लेना है तो ऑनलाइन लीजिए, ऑफलाइन भी आप लोगों की कोचिंग शुरू हो गई है जो कि आप लोगों की लंका पर चल रही है, और ऑनलाइन तो आप लोग कहीं पे भी बैठ के आप लोग कर सकते हैं हमारी कोचिंग। बाकी बच्चों आप लोगों से मिलूंगी क्लास में नई चीजों के साथ, नए कॉन्सेप्ट के साथ। तब तक के लिए thank you बच्चों and God bless you all.